कॉम्निकेशन मॉडल एंड थियोरीज आज हम करेंगे शैनॉन और वीवर्स मॉडल 1949 यह वाला जो मॉडल है यह एरिस्टोर्टल का प्री प्रोजीशन कंसिस्ट करता है कहने का मतलब है कि एरिस्टोर्टल मॉडल का एक्सेंड़ फॉर्म है इसको समझने के लिए उन्होंने नहें बताया कि कॉम्निकेशन प्रोसेस में 12345 यह 5 एक एलिवेंट्स होते हैं जिनके थरू क्ल shipping प्राूसेस होता है कम्प्रीट होता है पहला है Information Source मतलब जो speaker होता है communicator होता है उससे starting होती है वो starting point होता है वो कुछ message ideas, information अपने दिमाग में रखता है और उस information को उस source of message को transmit करता है and code करता है कहने का मतलब है encoding का मतलब होता है कि उनको कुछ language देता है कुछ शब्द देता है कुछ written form देता है कोई sign दे सकता है symbol दे सकता है उस ideas को शब्द देता है और उस message को signal के कुछ माध्यम से आपो channel की तरफ carry signals यह जो signals है यह message के signals है उनको जो है आगे पहुँचाता है एक medium होता है यह और वो उस medium से उस channel के उस medium के माध्यम से अपने message को signals के रूप में आगे पहुचाता है और उसमें एक point आता है noise का जरूरी नहीं है कि सही channel इस्तिमाल नहीं होने के बाद जो है आपका communication सही तरीके से effective result दे सके उसका कारण होता है कि अगर environment में noise है जो disturbing element का का काम कर रहा है उसकी वज़े से आपकी information distorted हो जाती है miscommunication या mismanagement हो जाता है जिसकी वज़े से आपको output negative निलता है noise भी हो सकता है noise के और भी प्रकार हो सकता है हो सकता है जो employee है जिसको ये message जा रहा है वो manager को पसंद ही ना करे उसके लिए अपने मन में उसके घ्रणा हो उसको पसंद नहीं करता है dislike करता है या जो employee है वो working conditions से खुश नहीं है संतुष्ट नहीं है working conditions अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी उसे मन मारके कम resources के साथ काम करना पड़ रहा है या उसके सिर में दर्द हो रहा है या कोई personal problem है जिसकी वज़े से वो attention नहीं दे रहा है जो ये information communicator transmit करके signals के form में उस तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर noise के कारण से जो उसको information मिलेगी उसने उसे attentively सुना नहीं जिसकी वज़े से वो जो output देगा आदे अदूरे communication को सुनकर वो premature evaluation देता है अब उसने जहाँ पर चैनल के माध्यम से message को receive कर लिया signal receive कर लिये उसने उसे सुन लिया समझ लिया अब receiver जो है जो communicating है जो employee है वो जो है उस message को decode करेगा उसको जैसा communicator ने speaker ने बात करी है उसको समझने की कोशिश करेगा उसने signals को कुछ अर्थ निकालेगा और आगे की तरह act करेगा वो message को catch करता है या तो सुनकर या किस चरप पढ़के अगर कोई orders लिखेत रूप में आया है तो circular pass हुआ है तो वो circular को पढ़ेगा और समझेगा और तब react करेगा अगर उसकी phone पे बात हो रही है या कोई news सुन रहा है तो news सुनने के बाद वो उसको decode करेगा उसको समझेगा उसका meaning निकालेगा उसका अनलाइज करेगा उसका interpretation करेगा और तब जाके वो react करेगा यहां के जो message है message मतलब जो information उसने receive करी है वो ultimately अब destination तक पहुँच गई है उसके दिमाग में feed हो गई है कि मुझे ये message मिला अब मुझे उस पे कैसे react करना है अब ये result oriented last उसका element है second आता है आपका bird laws communication model bird laws communication model में SMCR management हो जाता है जिसकी वज़े से आपको output negative मिलता है noise भी हो सकता है noise के और भी प्रकार हो सकता है हो सकता है जो employee है जिसको ये message जा रहा है वो manager को पसंद ही ना करे उसके लिए अपने मन में उसके घ्रणा हो उसको पसंद नहीं करता है dislike करता है या जो employee है वो working condition से खुश नहीं है संतुष्ट नहीं है working conditions अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी उसे मन मारके कम resources के साथ काम करना पड़ रहा है या उसके सिर में दर्द हो रहा है या कोई personal problem है जिसकी वज़े से वो attention नहीं दे रहा है जो ये information communicator transmit करके signals के form में उस तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा है यहाँ पर noise के कारण से जो उसको information मिलेगी उसने उसे attentively सुना नहीं जिसकी वज़े से वो जो output देगा आदे अदूरे communication को सुनकर वो premature evaluation देता है अब उसने यहाँ पर channel के मार्द्यम से message को receive कर लिया signal receive कर लिये उसने उसे सुन लिया समझ लिया अब receiver जो है जो communicating है जो employee है वो जो है उस message को decode करेगा उसको जैसा communicator ने speaker ने बात करी है उसको समझने की कोशिश करेगा उसन signals को कुछ अर्थ निकालेगा और आगे की तरह act करेगा वो message को catch करता है या तो सुनकर या किस चुछ पढ़के अगर कोई orders जो है लिखेत रूप में आया है तो circular पास हुआ है तो वो circular को पढ़ेगा और समझेगा और तब react करेगा अगर उसकी phone पे बात हो रही है या कोई news सुन रहा है तो news सुनने के बाद वो उसको decode करेगा उसको समझेगा उसका meaning निकालेगा information उसने receive करी है वो ultimately अब destination तक पहुँच गई है उसके दिमाद में feed हो गई है कि मुझे ये message मिला अब मुझे उस पे कैसे react करना है अब ये result oriented last उसका element है second आता है आपका bird loss communication model bird loss communication model ने SMCR अब हुम करेंगे bird loss communication model bird loss communication model जो है SMCR इन factors के उपर depend करता है पहला है source जो communicator होता है communicator की कुछ sources होती है जिसके उपर वो communication design करता है ideas और expressions को form करता है जैसे उसकी communication skill हर व्यक्ति अपनी बात को प्रकट नहीं कर पाता बता नहीं पाता समझा नहीं पाता apart from the fact कि उसकी knowledge बहुत अच्छी है second है attitude हर व्यक्ति का attitude भी depend करता है कि वो किस attitude के साथ दूसरे को treat कर रहा है हम हर किसी की बात को नहीं मानते नहीं सुनते just because of the attitude कभी-कभी हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर के attitude से ही हम अपने आथ को बहुत well free feel करते हैं क्यों? क्योंकि उसका attitude इतना sober और इतना helping hand महसूस होता है कि हमारी आदी बिमारी दूर हो जाती है थार्ड है knowledge हर व्यक्ति को knowledge भी होनी चाहिए उसे trick आनी चाहिए वो skillful होना चाहिए कि दूसरों से उसे अपनी बात मनवानी है तो किस तरीके से मनवानी है तो उसमें उसकी communication skill होनी चाहिए फ़र्ट है social system social system भी बहुत कुछ communication को depend करता है यह जो समाज है यहां पर किस level के लोग रह रहे हैं इनकी mentality कैसी है इनका education level literacy rate कितना है वो किस चीज को किस तरीके से mold करते हैं कैसे सोचते हैं कुछ बदलाव करना चाहते हैं यह resistant to change करते हैं वो लोग कि social system हमारा क्या कहता है हमें क्या allow करता है जैसे इंडिया का social system में एक कहावत है कि यहां के लोग जो है अतिति, देवो, भवो को बहुत ज़ादे importance देते हैं कि यह चीज़ विदेशों में कोई importance नहीं रखती इसको कोई नहीं मानता तो this is because of the social system यहां का culture जो है वो इसी type का है कि सब लोग सब के साथ रहते हैं सब का विकास होना चाहिए Now comes the message जब इन source के basis पे कोई idea, कोई information, कोई thought form किया जाता है mind में filter किया जाता है तो वो एक message का रूप ले देता है जिसको हम symbols के form में देते हैं उसमें कुछ element होता है कुछ treatment होता है कोई structure होता है content होता है वो क्या हो सकता है code हो सकता है कुछ symbol हो सकता है कुछ language हो सकती है अब अपनी ideas को एक शब्द दे दिया गया है एक तरीके से उसको एक content का रूप दे दिया गया है चाहे वो कोई expression हो आपका अब यहाँ पे आपको code दे दिये गए है आपको symbols दे दिये गए है कि इस symbols का अर्थ ये है तो A फॉर वो क्या बोलेगा apple बोलेगा, match कर लेगा अगर apple की photo बनी हुई है तो उसके आगे वो A बनाएगा इस symbols का भी अपने आप में earth होता है जैसे traffic signals हो गए red का क्या earth है, red light का green light का क्या earth है तो वो सारे symbols जो है अपने आप में speak करते हैं आप मैसेज देते है C means channels जब source से आपका ideas अब message का form ले चुका है अब message जो है किसी channel के माध्यम से medium के माध्यम से वो आगे transmit किया जाएगा receiver को जिससे कि हमें output मिलना है वो कैसे हो सकता है क्या channel हो सकता है किसी चीज को देखके आप react करते हैं किसी चीज को सुनकर आप react करते हैं किसी चीज को आप छूके एकदम से react करते हैं जैसे कोई चीज गरम है और आपने उसको हाथ लगाया तो आप एकदम हाथ हटा लेंगे क्यूंकि वो आपको गरम feeling दे रहा है smelling किसी चीज को खुष्षभू को आप smell करते हैं कुछ आपको अच्छी लगती है कुछ आपको अच्छी नहीं लगती तो आप उसका reaction एते हैं पेस्टिंग कोछ चीज चक के बता देते हैं कि इसमें मीठा कम है या मीठा जादा है या उसका नमक कम है या नमक जादा है तो उसका आप reaction जो है जो चैमिल्स है वो आपकी sensory organs जो है उनसे react होके उनसे stimulus मिलकर आप जो है रिस्पॉंड करते हैं फिर है receiver जो ultimate receiver है जिसके लिए ये message बना हुआ है अगर receiver नहीं होगा तो कोई communication नहीं होगा receiver जो है वो भी अपनी communication skill set trick से समझता है कि दूसरा व्यक्ति किस रूप में क्या बात कह रहा है उसका अर्थ क्या है वो मुझसे क्या चाहता है attitude दूसरा व्यक्ति मेरी इज़त कर रहा है या मेरी इज़त नहीं कर रहा वो जो है दिल से मेरे से नफरत करता है knowledge वो अपनी knowledge को use करता है और उस message को interpret करता है और अपने आपको safeguard करते हुए वो आगे चलता है social system वो भी social system भी देखता है कि समाज में वो चीज लागू होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए उसके बाद अपना opinion फॉर्म करता है या तो उसे accept करता है उस change को या resist to change हो जाता है उस change को क्या कहते हैं oppose करता है last है culture culture matters a lot हर व्यक्ति का हर नेशन का अपना अपना अलग अलग culture होता है रहता है जिससे हम react करते हैं और अपनी पूरी life अपनी source समझ मेंटालिटी उसी पर डिपेंड करती है यह आज के शैनॉन्स वीवर्स मॉडल 1949 पड़ा और बर्लॉस कॉम्निकेशन मॉडल पड़ा तो यह द्यों थ्योरी कॉम्निकेशन में बहुत इंपोर्टेंट है इनके ऊपर करिभार questions पूछे गए और उसमें इसी मॉडल को एक एक point को step by step समझाना है और यह बहुत easy है Thank you कुछ symbol हो सकते हैं कुछ language हो सकती है अब अपनी ideas को एक शब्द दे दिया गया है एक तरीके से उसको एक content का रूप दे दिया गया है चाहे वो कोई expression हो आपका अब यहाँ पे आपको code दे दिये गए है आपको symbols दे दिये गए है कि इस symbols का अर्थ यह है जैसे किसी को अगर ए छोटे बच्चे को A लिख के आप दिखाएं तो A फॉर वो क्या बोलेगा Apple बोलेगा, match कर लेगा अगर Apple की photo बनी हुई है तो उसके आगे वो A बनाएगा इस symbols का भी अपने आप में अर्थ होता है जैसे traffic signals हो गए red का क्या अर्थ है, red light का, green light का क्या अर्थ है तो वो सारे symbols जो है अपने आप में speak करते हैं आपको message देते हैं C means channels जब source से आपका ideas अब message का form ले चुका है अब message जो है किसी channel के माधियम से, medium के माधियम से वो आगे transmit किया जाएगा receiver को जिससे की हमें output मिलना है वो कैसे हो सकता है, क्या channel हो सकता है किसी चीज को देख के आप react करते हैं किसी चीज को सुनकर आप react करते हैं किसी चीज को आप छूके एकदम से react करते हैं जैसे कोई चीज गरम है और आपने उसको हाथ लगाया तो आप एकदम हाथ हटालेंगे क्यों? क्योंकि वो आपको गरम feeling दे रहा है Smelling किसी चीज को खुश्वू को आप smell करते हैं कुछ आपको अच्छी लगती है कुछ आपको अच्छी नहीं लगती तो आप उसका reaction आप उसका देते हैं Pasting कुछ चीज आप चक के बता देते हैं कि इसमें मीठा कम है या मीठा ज़ादा है या उसका नमक कम है या नमक ज़ादा है तो उसका आप reaction जो है जो channels है वो आपकी sensory organs जो है उनसे react होके उनसे stimulus मिलकर आप जो हमने respond करते हैं फिर है receiver जो ultimate receiver है जिसके लिए ये message बना हुआ है अगर receiver ही नहीं होगा तो कोई communication नहीं होगा तो receiver जो है वो भी अपनी communication skill set trick से समझता है कि दूसरा व्यक्ति किस रूप में क्या बात कह रहा है उसका अर्थ क्या है वो मुझसे क्या चाहता है attitude दूसरा व्यक्ति मेरी इज़त कर रहा है या मेरी इज़त नहीं कर रहा है वो जो है दिल से मेरे से नफरत करता है knowledge वो अपनी knowledge को use करता है और उस message को interpret करता है और अपने आपको safe guard करते हुए वो आगे चलता है social system वो भी social system भी देखता है कि समाज में message जो है किसी channel के माधियम से medium के माधियम से वो आगे transmit किया जाएगा receiver को जिससे कि हमें output मिलना है वो कैसे हो सकता है क्या channel हो सकता है किसी चीज को देखके आप react करते हैं किसी चीज को सुनकर आप react करते हैं किसी चीज को चूके एकदम से रियाक्ट करते हैं जैसे कोई चीज गरम है और आपने उसको हाथ लगाया तो आप एकदम हाथ हटालेंगे क्यों कि वह आपको गरम फीलिंग दे रहा है Active Smelling किसी चीज को खुश्वू को को श्मैल करते हैं कुछ आपको अच्छी लगती है कुछ आपको अच्छी नहीं लगती तो आप तक रियाक्शन आप देते हैं पेस्टिंग, कुछ चीज आप चक के बता देते हैं, कि इसमें मीठा कम है या मीठा जादा है, या उसका नमक कम है या नमक जादा है, तो उसका आप रियाक्शन जो है, जो चैमल्स है, वो आपकी सैंसरी ओर्गन्स जो है, उनसे रियाक्ट होके, उनसे स्टुमिलस मिलकर कॉम्निकेशन नहीं होगा, तो रिसीवर जो है, वो भी अपनी कॉम्निकेशन स्किल से, ट्रिक से समझता है, कि दूसरा व्यक्ति किस रूप में क्या बात कह रहा है, उसका अर्थ क्या है, वो मुझसे क्या चाहता है, आटिट्यूड, दूसरा व्यक्ति मेरी इज्जत कर र गार्ड करते हुए वो आगे चलता है शोशल सिस्टम वो भी शोशल सिस्टम भी देखता है कि समाज में वो चीज लागू होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए उसके बाद अपना ओपिणयन करता है या उसी एक्सप्ट करता है इस चेंज को छेंज को अ क्या कहते है आप ऑस करता है शकर लास्ट ही心 फर्दол करते हैं और और वह सहाँ हैं आपसेmentsum ३ा समझे मेंटालिटी उसी पर डिपेंड करती है यह आज के शैलोंस वीवर्स मॉडल 1949 पड़ा और बर्लोस कॉम्मिकेशन मॉडल पड़ा तो यह द्यों थियोरी कॉम्मिकेशन में बहुत इंपोर्टेंट है इनके ओपर कई बार कॉस्चन्स पूछे गए और उसमें में इसी मॉडल को एक एक पॉइंट को स्टेप बाइस स्टेप समझाना है और यह बहुत इजी है थांक्यू